दोस्तों, भूटान वर्सेस बहरीन के बीच होने वाला है मैच आज का दिन का T twenty I ICC qualifier T twenty I world cup के लिए। अब देखो, इस मैच में जीतने वाला है बहरीन टीम, भूटान के साथ होगा ये मैच। बहुत इजी मैच है, बहरीन को विन करना चाहिए। बट इस मैच का फैंटेसी में दो अलग रिस्पेक्ट में टीम क्रिएट कर सकते हो आप। एक होगा भूटान बॉल फर्स्ट और दूसरा होगा भूटान बैट फर्स्ट। अब दोनों के रिस्पेक्ट में क्या टीम बनेगा आपको इस वीडियो में पता चलेगा, तो पूरा वीडियो देखना, short to the point video रहेगा। अगले मैचेस के कवरेज अपडेट्स और डेमो टीम जैसे कि अबू धाबी टी टेंस का कवरेज मिल रहा है। फ्यूचर में ऐसे ही डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मैचेस के कवरेज के लिए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस मैच का Analysis. भूटान वर्सेस बहरीन का मैच वेस्ट एंड पार्क दोहा, जहाँ पे जेन्युइनली एवरेज स्कोर 132 हुआ करता था, बट इस सीरीज का अगर आप उठा के देखोगे 160-70, स्पेशली बहरीन बैट फर्स्ट, ये 150-60 बन जाना चाहिए। एक स्पेशल प्लेयर है बहरीन का, अगर वो चलता है तो ज़्यादा भी बन सकते हैं। और वहीं पे अगर भूटान बैट फर्स्ट करते हैं तो I don't think ये बैट फर्स्ट करे या सेकंड करे दोस्तों, वो रन कभी बनेगा। और अगर बैट फर्स्ट करते हैं तो शायद 130 के करीब ज़्यादा से ज़्यादा बनेगा, इससे ज़्यादा मुश्किल है। वेन्यू में सीरीज से पहले 58 मैचेस, 24 बैट फर्स्ट, 34 bat second, generally chasing friendly है। बट देखो ये मैचेस सीरीज में ज़्यादातर मैच वन साइडेड था, तो मैटर नहीं करता था कि बैट फर्स्ट कर रहा है या सेकंड कर रहा है। दोस्तों भूटान से देखोगे तो तीनों हार के आ रहे, सुप्रीत प्रधान ओपन करेंगे रागबे के साथ, फिर दोस्तों और जामसो, फिर सिंगवे और रंगजुंग दोर्जी, कुछ ऐसा होगा प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर। बैटिंग बहुत वीक है, बट अगर बॉल फर्स्ट होता है ना तो फैंटेसी वैल्यू आपको मिलने वाला है, तो कीप इट इन माइंड। इस टीम का जो सबसे अच्छा प्लेयर है सुप्रीत प्रधान, मस्ट पिक प्लेयर होना चाहिए। थोड़े बहुत बैटिंग से वैल्यू दे सकते हैं, बट बॉलिंग से आपको वैल्यू देते हुए दिख सकेंगे। देखो बॉलिंग फर्स्ट होता है तो जहर पिक है, इवन बैट फर्स्ट भी ले सकते हो। सोलह का टी ट्वेंटी एवरेज बाईस मैच, बाईस मैच तीन सौ अठारह रन, फिफ्टी एट ओवर, सत्रह विकेट। प्लेयर अच्छा है, मस्ट हैव होना चाहिए आपके लिए। इस सीरीज में अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, स्पेशली विद बॉल, तो बॉल फर्स्ट ज़्यादा सही हो जाते हैं। रबगे जीरो सोलह दस, टी ट्वेंटी में सोलह का एवरेज, किस मैच तीन सौ इक्कीस फिलहाल मैं प्रेफर नहीं करूँगा। थिनले जमसो सीरीज में एक अट्ठाईस का नॉक है, दो जीरो और दो, स्टिल मैं प्रेफर नहीं करूँगा। सिंगवे देखो वैल्यू कहाँ से दे सकते हैं, बॉलिंग से दे सकते हैं, बैटिंग से भी इन्होंने कुछ ना कुछ स्कोर कराया। तो guys guys may be risk लेके बैट फर्स्ट हो रहा है तो ऐड कर सकते हो, क्योंकि इन्होंने majority of the points batting से दिया है, बट कैपेबल है बॉलिंग से भी। देखोगे तो हर मैच में बॉलिंग भी कराया, करियर ही उठा के देखो ना, चौदह मैच में पैंतीस ओवर आठ विकेट, चलो सही चॉइस हो सकता है। तेरह का एवरेज एक सौ चौहत्तर, ठीक है, रख सकते हैं हम लोग अपनी टीम में।
रंजोंग दोरजी, देखो मैक्सिमम पॉइंट्स बॉलिंग से इनका आया है, दो इक्कीस और अठारह है, बट दो विकेट आया, एक विकेट आया, तो दोस्तों बॉलिंग पर ज़्यादा तगड़ा चॉइस है, ठीक है। बट एक और बात भी है, एक और बात जो बहुत बारीकी से समझ लो, चार ओवर एक मैच में फिर एक दो, दोस्तों ओवर्स ना इनके थोड़े से अप्स एंड डाउन्स होते हैं, तो कई कबार जैसे कि सुप्रीत प्रधान ही उठा लो ना, एक मैच में तो बॉलिंग ज़रूरत ही नहीं पड़ा, तो ये सब मैटर करता है, स्पेशली जब सेकेंड इनिंग्स में बॉल करता है ना, तो कई बार होता है कि इतना कम रन बनते हैं कि इनको बॉलिंग का ज़्यादा मौका ही नहीं मिलता है, एक दो ओवर बस मैच खत्म कर देता है ओपोनेंट टीम। घले देखोगे तो 20 21 11 सिर्फ बैटिंग से वैल्यू दे रहा है, तो ग्रैंड लीग में क्या करना है, अगर बैट फर्स्ट हो रहा है तो लेंगे हम लोग और इनके बॉलर्स को नहीं ले रहे, ऐसा रिस्पेक्ट में टीम बनाएंगे कि 60-70 रन बना, उसमें से गाले ने अकेले 20-30 रन बना दिया। ये है ग्रैंड लीग का कम्बो दोस्तों, जब आप टीम बनाओगे, ठीक है। स्मॉल लीग का ऐसा मत करना, स्मॉल लीग में थोड़ा सा सेफ प्लेयर को लेना, ठीक है, क्योंकि ये 20 रन बना के जितना पॉइंट देगा, एक बॉलर एक विकेट में सीधा 25 पॉइंट देंगे, एल बी डब्ल्यू हुआ तो और 8 रन, और एक्स्ट्रा वो बॉलर 4-5 रन बैटिंग से भी दे सकता है। तो दोस्तों बॉलर का पॉइंट्स दे ज़्यादा दे सकता है, तो स्मॉल लीग में हमें पहले वो श्योरिटी करना है कि कौन सा प्लेयर से हमें ज़्यादा पॉइंट मिल सकता है, उसको टीम में पहले रखो, फिर रिस्क लेना। स्मॉल लीग का मैं बात कर रहा हूँ, बट जीएल में आपको लेना पड़ेगा। वांगचुक दो ओवर एक विकेट, एक ओवर जीरो, तीन ओवर दो विकेट, इक्कीस टी ट्वेंटी आई, बासठ ओवर चौदह विकेट रख सकते हैं हम लोग। मस्ट भी प्लेयर नहीं है बट रोटेट करके रख सकते हो बॉल फर्स्ट। थिनले देखो चार जीरो तीन एक चार जीरो, इस टीम से सबसे ज़्यादा ओवर किसने डाला है, थिनले ने, बट देखो सक्सेसफुल ज़्यादा हुआ नहीं है, विकेट नहीं मिला, बट बॉलिंग सबसे ज़्यादा डाला, तो बॉल फर्स्ट डिफरेंशियल लेना है तो ले सकते हो। ताशी को इग्नोर करेंगे। कर्मा दोरजी एक मैच में ज़्यादा बॉलिंग कराया, बाकी मैचेस में खास बॉलिंग नहीं डाला। सोना मिशी ये सबसे अच्छा बॉलर इस टीम का दिख रहा है इस सीरीज़ में, बॉल फर्स्ट जरूर ले सकते हैं हम लोग, ठीक है। I repeat ball first. उन्नीस टी ट्वेंटी आई, सत्तावन ओवर पंद्रह विकेट। ओपनिंग बॉलिंग तेंजिंग, ईशी और थिनले दोस्तों डेथ में करते हुए दिखेंगे दर्जी, सुप्रीत प्रधान और तेंजिंग। गाइस ये टीम से देखोगे तो जो कंसिस्टेंट बॉलर है वो है सोनम ईशी नंबर वन दोस्तों। नंबर टू में दोस्तों कंसिस्टेंसी आपको दिखेगी थोड़े बहुत थिनले से बॉलिंग का। बाकी रिसेंट टाइम्स में लास्ट की कुछ मैच में सुप्रीत प्रधान ने बॉलिंग अच्छा खासा कराया, तो सुप्रीत प्रधान को हम लोग ऐड कर सकते हो। दोर्जी को चाहो तो ऐड कर सकते हो, स्लाइटली बॉल फर्स्ट। सिंगियो को ऐड कर सकते हो, बट ज़्यादातर ट्राई करो, मैंने आपको जैसे कि ऊपर में भी समझाया, बॉलिंग से पॉइंट्स जिनके देने के चांसेस ज़्यादा है उनको बॉल फर्स्ट ज़्यादा प्रेफर करो, और जिनके बैटिंग से पॉइंट्स देने के चांसेस ज़्यादा है उनको बैट फर्स्ट। बैट फर्स्ट वाला कॉम्बिनेशन सिर्फ ग्रैंड लीग में चलेगा, स्मॉल लीग में मत चला उसको।
शरब लोधे चौदह मैच, ये कुछ बेंच पे प्लेयर बैठे हुए देख सकते हो, खास ऑप्शन नहीं है। बहरीन से देखोगे तो लॉस्ट वन और उमेर तूर ओपन करेंगे आसिफ अली, इमरान अनवर, फयाज अहमद, हैदर भट्ट। ये टीम का जो सबसे सबसे बेहतरीन प्लेयर है ना, वो है हैदर भट्ट। और अगर ये रन चला तो दोस्तों ये इसको 200 भी बन सकते हैं, बट अगर ये चला तो फिर अदरवाइज ये टीम कोलैप्स होंगे। जैसे कि ये एक मैच इजी, एक मैच शायद इन्होंने जापान के अगेंस्ट हारा है जो जीतना चाहिए था मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। एग्जैक्ट तो याद नहीं है, बट मैं देखो हंड्रेड परसेंट श्योर से नहीं बोलता हूँ, क्यों पता है, मैंने मैंने देखा था, बट स्टिल मैं कंफर्मेशन चाहता हूँ। यस, नहीं थाईलैंड से आ रहा था, जापान से नहीं, सॉरी जापान तो है ही नहीं, थाईलैंड से आ रहा था, ठीक है। इन्होंने जो मैच इनको जीतना चाहिए था। उमेर तूर ओपन करेंगे। देखो ये एक प्लेयर है जो किसी बॉलर को भी विकेट थ्रो कर सकता है। जनरली ये कब बैटिंग करता है, इनिशियली पावर प्ले में, ठीक है। तो इनका जो एक और प्लेयर है आसिफ अली, इन्होंने भी अब तक चला नहीं है बैटिंग से। ये करियर में अठारह का एवरेज रखा है टी ट्वेंटी में, दो मैच में छत्तीस, लिस्ट वगैरह में देखो एक भी इनिंग्स कन्वर्शन है, इक्यावन के अलावा नहीं है। तो यहाँ पे विकेट आता है शुरू में ये दो में से किसी एक। इवन इमरान अनवर जिन्होंने एक मैच में तिरपन रन बनाया, अच्छा ओपोनेंट के अगेंस्ट, लास्ट मैच में जीरो बनाया थाईलैंड के अगेंस्ट, करियर में सिर्फ बीस का एवरेज है इनका, सत्तावन मैच में सात सौ पचहत्तर रन। लिस्ट में भी देखोगे तो कन्वर्शन नहीं है इनका, ठीक है। टी ट्वेंटी I में इस सीरीज से पहले कन्वर्शन नहीं है इनका, एक सिक्सटी है सिर्फ, वेन्यू में सिर्फ सोलह का एवरेज है। तो ये तीन प्लेयर विकेट दे के आएगा। इवन फयाज अहमद उन्नीस का एवरेज है टी ट्वेंटी में, बारह मैच में एक सौ पचासी, ठीक है। तो ये चारों विकेट थ्रो करके आएंगे इनिशियली। तो इस टीम से जो इनिशियल ओवर्स में भी बॉल डाल रहा है वो भी सक्सेसफुल होने के एक पॉसिबिलिटीज रखते हैं इस मैच में। जैसे कि इस मैच में थीनले चार ओवर डाल रहा है, ये आपके लिए एक अच्छा डिफरेंशियल बनने से आएंगे इस मैच में। ईशी आपके लिए बढ़िया डिफरेंशियल है, specially ball first. Dorjee Singwe ball first add कर सकते हो, सुप्रीत प्रधान। ये पांच ऑप्शन अगर लेना है तो सिर्फ और सिर्फ बॉल फर्स्ट लो, बॉल सेकंड मत लो, क्योंकि इस टीम का ना मैं बता रहा हूँ बैटिंग का ना ज़्यादा खास मतलब एफर्ट नहीं है, ज़्यादा खास ये टीम का बैटिंग चलता नहीं है। बट स्टिल अगर ये टीम चेस कर रहा है वैसे रिस्क लेके उमेर तूर डिफरेंशियल ऐड कर सकते हो, आसिफ अली को ले सकते हो, तब इनके ओपोनेंट का जो बॉलर है उनको बीस ओवर डालने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। उनके एक दो बॉलर को विकेट मिल सकते हैं बट ज़्यादातर बॉलर को विकेट नहीं मिलने वाले, ठीक है, अगर ये टीम चेस करता है, ठीक है। इमरान अनवर हो गया, फयाज अहमद, आ, कुछ खास ऑप्शन मुझे मस्ट पिक नहीं है। फयाज अगर यहाँ से आसिफ अली एंड उमेर तूर में से कोई नहीं खेला है तो फयाज ओपन आ सकता है, तब मस्ट पिक होगा। इमरान अनवर देखो एक बढ़िया प्लेयर इस मैच में, और कैप ऑप्शन इसलिए क्योंकि इसका बैटिंग आना है, ये बॉलिंग भी डालेगा, करियर में इनका रिकॉर्ड बॉलिंग से भी अच्छा है, तो ये बढ़िया कैप्टन ऑप्शन है, ठीक है। हैदर भट्ट अगर बैट फर्स्ट कर रहा है ये टीम तो कैप्टन बना के जा सकते हो, डिफेंशियल छब्बीस का एवरेज, क्योंकि बैटिंग थोड़ा नीचे है, बारह तेरह ओवर का बाद बैटिंग करेगा तो मुश्किल है।
और हाँ विकेट थ्रो भी हो सकता है। बट अगर सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग हो रहा है तो कतई कैप्टन मत ट्राई करना, जस्ट एज अ प्लेयर लेना, अदरवाइज ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। ये पहले बॉलिंग करता था, इस सीरीज में रिसेंटली लिस्ट वगैरह में भी बहरीन का हमने कवर किया था, cricket world cup cover qualifier का, बॉलिंग कुछ खास किया नहीं है। आमिर बिन नसीर इग्नोर करेंगे, टी ट्वेंटी में पच्चीस का एवरेज, तैंतीस मैच पाँच सौ छः, ऊपर बैटिंग करता तो ले सकता थे, अच्छा प्लेयर है बट बैटिंग नीचे कर रहा है। सोहेल अहमद, ये ना इस रिसेंट टाइम्स में लिस्ट ए में भी बॉलिंग कराया, स्पेशली बैट फर्स्ट, एक डिफेंशियल कैप्टन भी है क्योंकि बॉलिंग करा रहा है और बैटिंग से भी वैल्यू दे सकता है, कब बैट फर्स्ट, ठीक है। और फिनिशर है जुनैद अजीज, इग्नोर करेंगे। अब्दुल मजीद आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर होगा, चार चार ओवर डाल रहा है, विकेट टेकर है, ओपोनेंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो ज़्यादा सही चॉइस है। अली दाऊद इस मैच में तो आप कैप्टन बना के ही चल सकते हो। लास्ट मैच में क्या तगड़ा परफॉर्मेंस था, लास्ट मैच में बहरीन का 102 डिफेंड करते हुए इसने चार विकेट निकाला। ये करेंटली बहुत अच्छा फॉर्म में, लिस्ट में भी अच्छे फॉर्म में थे ना, वो उगांडा वगैरह खेला था, बहुत अच्छा खेल रहा था। इमरान खान आ, ले लेना, इनके पास पेस है, कैप बीसी भी बना सकते हो। ये इमरान और अली दाऊद बहुत अच्छे फॉर्म में है, मस्ट भी प्लेयर होगा, स्पेशली अली दाऊद, मेरा तो कैप्टन बनेगा इस मैच में। Opening bowling Dawood, Imran, Majeed, death में इमरान, दाऊद और सोहेल, ये ओवर डिस्ट्रीब्यूशन पे ध्यान दो। अली दाऊद पावर प्ले और death, Imran power play and death, सबसे दो प्रमुख प्लेयर। तीसरा मजीद हो गया, चौथा इमरान दोस्तों अनवर, और पांचवा सोहेल एंड आसिफ में ओवर डिस्ट्रीब्यूशन होने से भी हो सकता है। बेंच पे रिजवान भट्ट खेलता है तो मस्ट पिक होगा, ओपोनेंट बहुत वीक है। शाहबाज बदर, सचिन कुमार, सचिन कुमार अच्छा स्पिनर है, ऐड कर सकते हो एक डिफेंशियल प्लेयर। अब चलते हैं Dream11 टीम में, लाइक नहीं किया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, जुड़ना है टेलीग्राम, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे टेलीग्राम चैनल का। गाइस फिलहाल जो टीम बनेगा ना इस मैच में, विकी में हमें लेना है उमेर तूर को, सही चॉइस है, ताशी से बहुत बेटर। अब मैं पास लाइनअप में आता हूँ, सबसे पहले इंपॉर्टेंट प्लेयर ले लेता हूँ, Imran Javed Anwar, Haider Ali Butt, specially bat first, second innings में रोटेट करने का रिस्क ले सकते हो बट बैट फर्स्ट मत करना ये रिस्क। सोहेल अहमद बॉलिंग डाल रहा है, अब्बासी, दाऊद, इमरान हो गया हमारा मस्ट पिक प्लेयर। इनमें से हैदर एकमात्र प्लेयर है जिसको रोटेट करना है तो कर सकते हो। अब चार प्लेयर ओपोनेंट से लेना है, सुप्रीत प्रधान अच्छा कर रहा है बैट बॉल दोनों से, दोरजी डिसेंट चॉइस है बट मैं ना पहले ईशी को लूंगा, ईशी ने अच्छा खेला है इस सीरीज में तो ईशी को मैंने ले लिया। दर्जी को लेते हैं हम लोग यहाँ पे और सिंगवे को लेते हैं, दोनों बैट बॉल दोनों से वैल्यू दे सकते हैं। एक प्लेयर जो बहुत अच्छा कर रहा है रिसेंटली बट इग्नोर हो रहा है, समहाउ विकेट नहीं ले रहे, वो है नामगे थिनले, अच्छा डाल रहा है ओवर्स दोस्तों इसने, ये आपके लिए इस मैच में गेम चेंजर साबित हो सकता है। रिस्क लेके इनको ले सकते हो आप, रोटेशन कर सकते हो। ये टीम जो बहरीन है इनका टॉप फोर बहुत स्ट्रांग है नहीं और ये प्ले में आ सकते हैं दोस्तों। नमगे थिनले कहाँ रहा ये, ठीक है, एक डिफेंशियल प्लेयर। तो ये रहेगा फिलहाल कवरेज, और इस मैच का कुछ भी अपडेट आता है अगले मैच के कवरेज के साथ मैं टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। टीम फिलहाल कैप्टन और वाइस कैप्टन मेरा कुछ ऐसा है, स्पेशली अगर ये टीम बॉल फर्स्ट करता है तो कैप्टन वाइस कैप्टन ऐसा बनेगा, और अगर टॉस उल्टा होता है तो दोस्तों आप भी उल्टा करो, इसको वीसी बनाओ और इसको बना दो कैप्टन, ठीक है।
रिस्की कैप्टन लेना है, स्पेशली बहरीन बैट फर्स्ट। दोस्तों सोहेल अहमद वाइस कैप्टन बना के कैप्टन बना दो हैदर अली भट्ट, बट ये combination only if Bahrain को ना बैट फर्स्ट और ये ग्रैंड लीग वाला कॉम्बिनेशन है। एसएल में इतना रिस्क नहीं लूंगा। एसएल में जावेद अनवर बैट फर्स्ट कर रहा है तो वाइस कैप्टन बना के दाऊद को वीसी बना दूंगा, और अगर टॉस उल्टा हुआ तो दाऊद को कैप्टन बना के इसको वीसी बनाऊंगा स्मॉल लीग में, और मेरा बैकअप टीम में रहेगा इमरान खान एसबीसी, अच्छा डाल रहा है और इसका, इसके पास एक जीपी पेस भी है। फिलहाल ये रहेगा टीम, नहीं ये नहीं, आप डर जाओगे, ये वाला टीम ठीक है एसएल के लिए या हेड टू हेड के लिए। तो कुछ भी अपडेट आता है अगले मैच के कवरेज के साथ मिलते हैं हम लोग मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। थैंक यू दोस्तों।